Hello to all and welcome back to my channel आश्रा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, खुश हैं और आज के दोनों के दोनों मैची देखने वाले हैं जैसे कि आप सभी लोग को पता है दुपैर का मैच होने वाला है KKR vs GT Team के साथ और शाम का मैच होगा DC vs SRH के साथ The Eden Gardens एक ऐसा वेनू है जहां रन्स हैव एपसलूटली फॉलोग दिस सीजन इच अफ दी लास्ट तू मैचेस प्लेड हैर है अग्रिकेट अफ मोर देन 400 रन्स और दोनों गेम्स में ही देखा गया है 15.5 मैक्सिमूम स्कोर हुआ है यहां शायद अच्छा चांस होगा इस मैच में भी सेम चांसेस हो इस IPL सीजन में गीलेक ट्रिमेंडस फॉर्म में है और तो और फास्ट कोर भी कर रहे है जो पहले कभी नहीं देखा गया उन्होंने बाउंडरी भी क्लियर कर रहे है और मुझे लगता है कि उनका बहुत अच्छा चांसेस है एक अच्छी इनिंग्स देने का दोनों टीम के पास ही अच्छे और सीरियस स्ट्राइक से और अच्छा खेल रहे है 210 रंस और उससे भी जादा स्कोर करना इस IPL में कुछ अनकॉमन नहीं होगा सिर्फ कुछ बड़ी हिट्स और सिक्सेस और चार आपको बाउंडरी दे सकती है केके आर वसेस जीटी टीम प्रिवियूस कोलकाता नाइट रैर्रस की बात करते हैं पहले सीरिस के स्टार्ट में जीटी के अगेंस्ट के के फेमस जीद के बाद केके अट टीम चार मैचेस हार गई और टीम पॉइंस टेबिल के नीचे आने लगी हाला कि आर्से के अगेंस्ट मैच जीद के टीम ने अपनी लूजिंग स्टीक को तोर दिया है स्रयाश अयर के अपसेंस के कारण टीम में बैटिंग डिपार्ट्पेंट में गैब देखा गया है लेकिन जीसन रॉइ की एंट्री ने टॉप ओर्डर में एक स्ट्रॉंग लाइनप भी बनाया है रॉइ ने तीन मैचेस में हाफ सेंचुरिस बनाई है और उनका फॉर्म इस मैच में भी कंटिन्यू रहेगा लेकिन रॉइ एक इंकंसिस्टेंट प्लेयर भी है केके आर का मीडिल ओडर काफी स्ट्रॉंग दिखाई दे रहा है विंकेटिश आयार और नितिश राना कॉंस्टेंटली स्कोर कर रहे है रिंकु सिंग अपने लास्ट हेट टो हेट मैच में जीटी को हराने में इंस्टूमेंट रहे है और ये performance एक magical performance थी पर अब सिंग का performance काफी improve हो रहा है मुझे नहीं लगता है कि टॉप ओडर में जगदीशन एक अच्छा option होगा as वो struggle कर सकते हैं strike rate के साथ और middle order batsman पे भी काफी pressure आ सकता है केगिया टीम lower order पे काफी struggle face कर रहे है जहां एंड्रे रसेल और सुनिल नारयन के अभी तक full potential के साथ perform नहीं किया है रसेल को particularly time नहीं मिला है जितना उनको middle order पे जरुरत है balling department में spinos के excellent form देखा गया है अभी तक वरुन चक्रवर्ती ने 13 wickets ली है जहां सुयश शर्मा और सुनिल नारयन ने मिलके 15 wickets लिया है इस season के KKR के team के लिए सुनिल नारयन काफी expensive नजर आ रहे है उनकी play में lack of confidence देखा जा रहा है हाला कि youth player सुयश शर्मा इस level में perfectly fit होते है सीमस भी बहुत जादा struggle कर रहे है और शाड़ूल ठाकूर ने अपनी last 5 matches में 2 wickets और उमेश यादव ने 8 matches में से सिर्फ 1 wickets ली है इस scenario में KKR team अपनी batting पे भरोसा रखके match जितने की कोशिश करेंगे गुजरात Titans गुजरात इस series की consistently performing team रही है और points table में top 4 में है GT की success की credit जाता है team walk को टीम के हर player अभी तक winning matches में contribute कर रहे है वैसे तो शुभम गिल top order batsman बने हुए है और रिधिमन शाहा, साई सुदर्शन और विजय शंकर भी अच्छा support मिल रहा है हार्टिक पांडिया third order पे last three matches खेल रहे है और उनकी strategy spin hitters के आने से पहले innings की tone set करने में successful रही है डेविज मिलर, अविनाफ मनोहर और राहूल तिवातिया ने भी last match में भी अच्छी batting का प्रदर्शन दिया है overall team की batting line up good shape में नजर आ रही है ये एक अच्छी बात है कि GT अपनी strike rate बरा रहा है और Eden Gardens में खेले जाने वाला आज का magic high scoring venue है और GT को अपनी strike rate बराने का एक मौका मिलेगा GT का bowling attack well balanced है और in fact इस पूरे tournament का best bowling attack है जहां रशीत खान इस tournament में 14 wickets लेके joint highest wickets taker है वही नूर आमेद ने अपनी last match में 3 wickets ली है महमत शामी नहीं ball के साथ excellent है और मोहित शर्मा और हार्टिक पांडिया की bowling economical रही है मोहित शर्मा डेट ओवस पे अच्छी balling कर रही है और GT ने right combination of players का formula crack कर लिया है इस team में balling attack में इतनी variety और डेट थे कि जब GT कम run भी बनाती है तो competitive play देती है केकियर वसेज जीटी toss prediction Eden ground की toss जीतने वाली हर team इस season पहले batting choose किया है और आज भी हम ये उमीद कर सकते है Peach and conditions Eden की Peach batting and batsman के लिए इस season excellent है Peach पे अच्छा bounce होने के वज़े से ball आसानी से bat की तरफ आती है हाला कि Peach धीरे धीरे slow down हो जाती है और spinners को later match में अच्छा मौका देती है KKR vs GT prediction KKR अपनी last two matches Eden ground पे हार चुका है GT home ground के बाहर अपनी three matches जीत चुका है Player to player comparison में GT के पास strong team है और हम easily यह predict कर सकते हैं कि Gujarat Titans to win the match I hope कि आपको मेरा prediction अच्छा लगा होगा prediction अगर अच्छा लगा है तो like button दबा दीजिए और match कुछी दिर में शुरू होने वाला है तो फटाफट match देखिए अपनी family के साथ, अपनी close one के साथ और खुद के साथ भी आपका दीन अच्छा हो Thank you